सावन मास में माता पार्वती के लिए किए जाने वाले मंगला गौरी के व्रत बहुत ही शुभदायक होते हैं और ऐसा माना जाता है कि जो भी स्त्रियाँ इस व्रत को करती हैं, उन्हें अटल सुहाग की प्राप्ति होती है, सुख संपत्ति मिलती है, सुखी वैवाहिक जीवन मिलता है और साथ ही में उनके सभी कष्ट दूर होते हैं। सावन के महीने में भगवान शिव और माता पार्वती के पूजा अर्चना और व्रतों का बहुत ही ज़्यादा महत्व है और सावन के महीने में ही शुरू किए जाते हैं ये माता मंगला गौरी के व्रत। और आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि मंगला गौरी के व्रत के लिए हमें क्या-क्या सामग्री चाहिएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और इसकी सभी पूजा विधि की, उद्यापन की सभी की वीडियोस आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगी, उन्हें भी आप ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए, मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो देखिए, माता मंगला गौरी के व्रत में जो है ना, आपको अलग से चौकी लगा के पूजा करनी होती है। तो आप चौकी लगाने के लिए कोई भी पट्टा या चौकी वगैरह ले लें और ये ध्यान रखिएगा आप थोड़ी बड़े ही साइज़ की चौकी लें क्योंकि सामान थोड़ा सा ज़्यादा होता है मंगला गौरी का। नहीं तो आप दो पट्टे भी ले सकते हैं, दो अलग पट्टे भी लगा सकते हैं। उसके ऊपर बिछाने के लिए हमें लाल रंग का कपड़ा चाहिएगा। तो देखिए आप इस तरीके से लाल रंग का कपड़ा ले लें और अगर आपके पास लाल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप सफ़ेद या पीला भी ले सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे ये मैंने शिव परिवार की जो है मूर्ति ले ली है। आप चाहें तो फोटो भी ले सकते हैं या आप चाहें तो शिवलिंग ले सकते हैं और साथ में अलग से गणपति भगवान ले सकते हैं। लेकिन मैंने ये मूर्ति ले ली है, इसी में ही जो है शिव परिवार पूरा है, तो यहाँ मैं ये मूर्ति ले लूँगी। तो आप चाहें तो मूर्ति ले सकते हैं, नहीं तो आप शिव परिवार की फ़ोटो भी ले सकते हैं। उसके बाद देखिए कुछ सामग्री चाहिए होगी हमें। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैं ले लूँगी रोली, साथ ही में हम चंदन ले लेंगे भगवान गणपति को और शिव जी को तिलक करने के लिए। हल्दी भी ले लेंगे हम साथ में यहाँ पे माता पार्वती के लिए और जो है टीका करने के लिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने ये ले लिया है कलावा यानी कि मोली, और आप चाहें तो कच्चा सूत भी ले सकते हैं इसकी जगह पे। साथ ही में यहाँ पे मैंने चावल ले लिए हैं। चावल यहाँ पे आपके साबुत होने चाहिए, टूटे हुए बिल्कुल नहीं होने चाहिए। और चावल आप थोड़े से ज़्यादा ही लें क्योंकि हमें अष्टदल कमल भी बनाना होता है। उसी के साथ साथ मैंने यहाँ पे ये साबुत मूंग ले लिए हैं जो मोटे वाले आते हैं, और साथ ही में मैंने यहाँ पे गेहूं के दाने ले लिए हैं। आप चाहें तो सात अलग अलग प्रकार के और भी अनाज चढ़ा सकते हैं। और साथ ही में देखिए ये मैंने मेवा ले लिया है, तो आप सोलह सोलह चीज़ें ले लें, चाहे तो आप एक चीज़ ले लें, चाहे तो आप सारे ड्राई फ्रूट सोलह सोलह ले लें, या फिर सभी को मिला के सोलह ले लें। मंगला गौरी के व्रत में सोलह का विशेष महत्व होता है, इसीलिए आपको सोलह अंक में ही लेना है, या तो सारे मिला के सोलह लें या सभी ड्राई फ्रूट अलग अलग सोलह सोलह ले लें। उसके बाद देखिए हमने यहाँ पे कलश में डालने के लिए ये हल्दी की गांठ ले ली है, सिक्का ले लिया है और सुपारी ले ली है। आप चाहें तो चांदी का सिक्का भी ले सकते हैं या नॉर्मल भी ले सकते हैं। उसके बाद ये धूप ले ली है मैंने, घर की गोबर से बनी हुई धूप बहुत ही अच्छी और शुद्ध रहती है, बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे घर में हवन हो गया हो। आप ये ले सकते हैं या फिर आप मार्केट वाले भी ले सकते हैं। उसी के साथ साथ मैंने एक देसी घी का दिया ले लिया है यहाँ पे।
यहाँ पे मैंने ये पूड़े ले लिए हैं, आप चाहे तो कोई मिठाई ले सकते हैं, लड्डू ले सकते हैं, लेकिन आप याद रखें जो भी आप लें वो सोलह की गिनती में हो, सोलह ही होनी चाहिए, सोलह से ना कम ना ज़्यादा। तो यहाँ पे ये मैंने पूड़े बना लिए हैं यानी कि गुलगुले। उसके बाद हमें ये देखिए इस तरीके से मिट्टी से बनी हुई पार्वती माता चाहिए होंगी और ये आप अपने कोई भी साफ़ सुथरी जगह से या गमले से मिट्टी लेके बना सकते हैं। बस आपको पिंडी का आकार दे देना है, बहुत ज़्यादा हमें शिल्पकारी नहीं करनी है। उसके बाद ये देखिए मैंने ये लोटा ले लिया है एक, जो हम कलश स्थापित करेंगे उसके लिए। उसके बाद हमें एक नारियल ले लेना है इस तरीके का जटा वाला, और आप याद रखिएगा कि आपको सूखा हुआ नारियल बिल्कुल नहीं लेना है, आप हिला के देख लें, आपके नारियल में पानी होना चाहिए। साथ ही में यहाँ पे ये मैं ले रही हूँ चकला। तो देखिए मंगला गौरी की पूजा में जो है ना चकले का विशेषकर महत्व होता है, तो आप जिस पे घर पे रोटियां बेलते हैं ना वो वाला चकला ले लें, पर आप याद रखें कि आपका चकला जो है ना टूटा हुआ ना हो, खंडित ना हो। और आप चकला या तो बड़ा भी ले सकते हैं, अगर छोटा सा चकला आता है ना जो वो लेना चाहें तो आप वो भी ले सकते हैं। और उसी के साथ साथ यहाँ पे मैंने सुहाग का सामान ले लिया है, तो आप सोलह सुहाग का सामान तो ज़रूर से लें। तो चूड़ी, मेहंदी, बिंदी वगैरह सोलह चीज़ें मिलाकर आप ले लें इस तरह से। उसी के साथ साथ हमें कुछ फूल वगैरह चाहिएंगे, तो यहाँ पे देखिए एक तो मैंने फूल की माला ले ली है भगवान को चढ़ाने के लिए, और कुछ खुले फूल ले लिए हैं। आप चाहें तो सोलह सोलह अलग फूल चढ़ा सकते हैं, यानी कि सोलह गेंदे के, सोलह कमल के, सोलह गुलाब के, या आप चाहें तो टोटल में सोलह कोई भी सारे फूल इकट्ठे कर लें और टोटल सोलह कर लें और फिर वो चढ़ा सकते हैं, या सोलह प्रकार के अलग अलग एक एक फूल भी चढ़ा सकते हैं। आपका जो है ना सोलह अंक होना चाहिए। साथ ही में देखिए मैंने पांच पल्लव ले लिए हमारे कलश के लिए, और ये मैंने ले लिए हैं सोलह पत्ते, अलग अलग पेड़ के आपको सोलह पत्ते लेने हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया सोलह अंक का विशेष महत्व होता है, तो आप ध्यान से सोलह ही लें। और साथ में मैंने बेलपत्र, धतूरा वगैरह ले लिया है भगवान भोलेनाथ को चढ़ाने के लिए। उसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे हमने ये लिया है सिलोरा यानी कि सिलबट्टा, और ये हमने बनाया है चार मुखी दिया, जो कि आटे से बनाना है, बिना नमक के आटे से बनाना है। और सिलबट्टा आप चाहें आटे का ना रखना चाहें तो कोई नहीं, आपके घर में अगर असली का सिलबट्टा हो तो आप वो भी रख सकते हैं पूजा में साइड में, या उसकी जाके आप अलग से पूजा भी कर सकते हैं। तो ये इस तरीके से हमने आटे का यानी कि बिना नमक के आटे का चार मुखी दिया बना लिया है और सिलबट्टा बना लिया है। और ये कैसे बनाना है इसका वीडियो ऑलरेडी चैनल पे है, आप उसे भी जाके देख सकते हैं। सभी वीडियोस को मैं एक प्लेलिस्ट बना के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से भी चेक कर सकते हैं। और ये कुल सामग्री है जो हमें मंगला गौरी के व्रत की पूजा में चाहिएगी। आप चाहें तो सामग्री को कितना ही और बढ़ा भी सकते हैं, जैसे आप सोलह और मिठाई बढ़ा सकते हैं, सोलह तरह के फल बढ़ा सकते हैं, तो आप बढ़ा कितना भी सकते हैं, लेकिन आपको मिनिमम तो इतनी सामग्री लगेगी ही। आप बीच के व्रतों में तो सामग्री कम भी ले सकते हैं या फिर सुहाग का सामान वगैरह ना भी चढ़ाएं, लेकिन आप जिस दिन व्रत शुरू करेंगे उस दिन और जिस दिन आप उद्यापन करें उस दिन, तो उस दिन तो आप ज़रूर से पूरी सामग्री के साथ ही जो है अपने व्रत का शुरू भी करें और उद्यापन भी ज़रूर से करें। उन सभी की वीडियोज़ भी आपको चैनल पर मिल जाएगी, ज़रूर देखिएगा। और अच्छी लगे मेरी वीडियोस पसंद आए, चैनल अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को हिट कर दें ताकि सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम से आपको मिलते रहें। जय सिया राम।